हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है Mutual Fund एवं फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड बात आपके साथ हिंदी में। Mutual Fund में एक मुश्त निवेश का मूल्य, future value of lump sum investment in mutual funds. देखिए, जब भी कोई कार्य की शुरुआत की जाए या कोई कार्य किया जाए तो उसकी वैल्यू क्या होगी, इसके विषय में अगर जानकारी हो किसी को पहले से ही या कुछ टेंटेटिव फिगर दिमाग में हो तो शायद वो काम आसान हो जाता है। ऐसे मान लीजिए कोई व्यक्ति अगर ये सोचे कि हम 10 लाख रुपए मान लीजिए निवेश करते हैं, बैंक में भी करते हैं या Mutual Fund में करें, तो दोनों में क्या फ़र्क पड़ेगा? दोनों में क्या फ़र्क पड़ेगा? दोनों में सेम अमाउंट हमको मिलेगा या अलग-अलग मिलेगा? देखिए, पहली चीज़ तो Mutual Fund में पैसा जो लग, जो लोग निवेश करते हैं Mutual Fund कंपनी में, जो उसके फंड मैनेजर्स होते हैं, फर्दर उस पैसे को जो है अलग-अलग कंपनीज के स्टॉक्स में लगाते हैं और जो रिटर्न उन स्टॉक्स में मिलता है, जो पैसे में ग्रोथ होती, वही अपने इन्वेस्टर्स को वो पास ऑन कर देते हैं। अगर कोई I D C W यानी डिविडेंड्स पे आउट में लगा रहा है पैसा, तो उसको डिविडेंड्स के रूप में हर साल या कुछ स्कीम में मंथली देते हैं, किसी में क्वार्टरली, जो जिसका होगा उसको वो पास ऑन करते रहते, देते रहते हैं। अगर जिन लोगों ने ग्रोथ ऑप्शन में लगाया तो उस पैसे की जो ग्रोथ होती है उसकी एनएवी अपने आप ऑटोमेटिक बढ़ती रहती है। एनएवी का कैलकुलेशन कैसे होता है, यूनिट्स कैसे मिलते हैं, इस पे भी अगर आप सभी लोग चाहेंगे तो एक अलग से वीडियो बनाया जा सकता है कि एनएवी कैसे अलॉट होती है या एनएवी का मूल्य कैसे उसमें बढ़ोतरी हो जाएगी। कैलकुलेशन के साथ सारी चीज़ें हम आपको बता देंगे। तो हम अगर मान लीजिए पैसा लगाते हैं, निवेश करते हैं, देखिए एक पुरानी कहावत है कि एक गज एक साथ चलने से अच्छा है कि इंच इंच भर पहले चला जाए, या एक किलोमीटर चलने से अच्छा है कि हम फिट में चलें, क्योंकि कोई इतना लंबा अपना पैर पर पैर नहीं रख पाएगा जो एक किलोमीटर की दूरी एक साथ में तय कर सके। वो जो है फिट में या आधा फीट, छः इंच, बारह इंच ऐसे ही तय करेगा। क्या ऐसा संभव है कि कोई व्यक्ति जो है एक किलोमीटर की दूरी एक ही अपने बार में तय कर ले? कई कदम स्टेप्स चलेगा तभी वो पूरी कर पाएगा।
उसी तरह से Mutual Fund में जो निवेश होता है वो टारगेट आपका ज़रूर पूरा करेगा। या अलग अलग टाइम के लिए हमने निवेश किया है, मान लीजिए किसी व्यक्ति ने पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, पच्चीस साल निवेश कर रहे हैं, पैसे को लगा करके छोड़ दिया, तो क्या उस पैसे में ग्रोथ आएगी और कोई फिक्स रिटर्न मिलेगा? पहली चीज़ तो Mutual Fund में रिटर्न की कोई गारंटी नहीं है। जितने भी लोग अगर ये सोच करके पैसा लगाते हैं कि हर साल प्रतिवर्ष मुझे पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलेगा, तो वो लोग इस भ्रम में ना रहें, किसी साल आपका निगेटिव रिटर्न भी आएगा, लेकिन एवरेज आपका जो है पंद्रह परसेंट आएगा। इस बात में किसी भी तरह का कोई संदेह नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे लगेगा कि हाँ इसमें कंफ्यूजन हो रहा है, रिटर्न की गारंटी नहीं और एवरेज रिटर्न आएगा। देखिए, आपने मान लीजिए आज लगा दिया पैसा, दो साल बाद हो सकता मार्केट नीचे हो, तो पंद्रह परसेंट के रिटर्न के हिसाब से तो आपकी दस लाख रुपए की वैल्यू जो है तीस तेरह लाख रुपए होनी चाहिए। लेकिन अगर मार्केट मान लीजिए दस परसेंट नीचे है तो दस लाख रुपए की वैल्यू आप नौ लाख, आपकी नौ लाख रुपए ही बचेगी। और आपने ये सोच के निवेश किया था कि हमको दो साल बाद पैसे की आवश्यकता पड़ेगी, मुझे जो है तेरह लाख रुपए मिल जाएगा, इसलिए इस तरह के निवेश से आप बचें। Mutual Fund में रिटर्न की कोई गारंटी नहीं होती है। पहली चीज़ ये बात सेबी भी बोलती है कि Disclaimer क्लास, जितने भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड Mutual Fund या Stock Market से रिलेटेड कोई भी जानकारी दी जाती है तो उसमें इस बात का स्पष्ट उल्लेख किया जाए। अगर मान लो कोई कहता है कि Mutual Fund या Stock Market में आपका बीस परसेंट पच्चीस परसेंट गारंटी रिटर्न आई है, आप ये मान करके चलिए कि वो आपसे हंड्रेड परसेंट झूठ बोल रहा है, हंड्रेड परसेंट झूठ बोल रहा है, क्योंकि रेगुलर रिटर्न नहीं आने, इसमें फ्लक्चुएशन होगा, कभी वो ज़्यादा आएगा कभी कम आएगा। लेकिन एवरेज अगर आपका दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के लिए निवेश है तो पंद्रह परसेंट आपका एवरेज रिटर्न आ जाएगा। अब मिस्टर ए हैं, इसको चार्ट से समझते हैं। इन्होंने दस लाख रुपए अपने निवेश किए, रिटर्न इन्होंने दो पर दो तरह के ही कैलकुलेट किए, आठ परसेंट और बारह परसेंट। एक कंजर्वेटिव टाइप के इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने कहा कि मुझे आठ परसेंट पे ही कैलकुलेशन चाहिए होंगे, और दूसरे जो है थोड़ा एग्रेसिव हैं, इन्होंने कहा हम बारह परसेंट तक एज्यूम करते हैं कि मेरा रिटर्न आएगा। तो इसके हिसाब से हमारे पैसे की क्या वैल्यू होगी, इससे ज़्यादा आ जाएगा मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर कम आएगा तो शायद मेरे कार्य पूरे नहीं हो पाएंगे। तो इसके लिए आप इसमें देखिएगा, पूरा समझ में आ जाएगा।
देखिए, 10 लाख रुपए अगर निवेश किए जाते हैं, 10 लाख रुपए जो है निवेश किए जाते हैं, टाइम 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल, 8% के हिसाब से जो है अगर 8% रिटर्न माने तो 5 साल में जो है चौदह लाख उनहत्तर हज़ार, fourteen lakh sixty nine thousand इसकी वैल्यू होगी। 10 साल में इक्कीस लाख उनसठ हज़ार, पंद्रह साल में इकतीस लाख बहत्तर हज़ार रुपये, बीस साल में छियालीस लाख इकसठ हज़ार और पच्चीस साल में अड़सठ लाख अड़तालीस हज़ार रुपये होगी। लेकिन मिस्टर बी जो एग्रेसिव है, जिन्होंने कहा कि नहीं हमको जो है 12% रिटर्न बड़ी आसानी से आ जाएगा, इसके लिए मैं पूरी तरह से विश्वस्त हूँ, आश्वस्त हूँ। तो 12 पर देखिए, अब एक चीज़ और बताएंगे, 12% के हिसाब से 5 साल में सत्रह लाख बासठ हज़ार रुपये, 10 साल में इकतीस लाख छः हज़ार रुपये, 15 साल में चौवन लाख चौहत्तर हज़ार रुपये, 20 साल में छियानबे लाख छियालीस हज़ार और 25 साल में एक करोड़ सत्तर लाख रुपए इनको मिलेंगे। देखिए, 5 साल में तो 12% रिटर्न आएगा, इसमें थोड़ा संदेह है, तो यहाँ पे आप जो है 8% के हिसाब से देख सकते हैं, इस पे एज्यूम कर सकते हैं कि हाँ हमारे रिटर्न इतने आएंगे और इतना पैसा आपका वास्तव में बनेगा ही बनेगा। इसलिए अगर आपने Mutual Fund में वन टाइम निवेश किया है तो उसकी फ्यूचर वैल्यू क्या होगी ये हमने बताया। यहाँ पे हमने 10 लाख का एग्जाम्पल लिया है, आप 1 लाख रुपए का भी ले सकते हैं, 10,000 रुपए का भी ले सकते हैं। इसी रेशियो में अपना कैलकुलेशन देख लीजिएगा, या अगर कोई चाहेगा थोड़े अमाउंट पे, जिस अमाउंट पे, तो उस पर भी हम कैलकुलेट करके बता देंगे। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारे YouTube channel Financial With Gopi Krishna को अवश्य सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।